जय श्री राम। ये नारे से पूरा भारत गूंजमान हो गया है और सबके मन का उल्लास इतना कि इसके लिए कोई शब्द नहीं है। तो मैंने उनके भोग के लिए बहुत ही एक स्पेशल थाली तैयार की जो सात्विक है, जिन्हें मैं प्रसाद के रूप में उनको चढ़ाऊँगी। तो एक पतीला लिया मैंने, पानी को अच्छी तरीके से उबालने के बाद एक कटोरी चावल को अच्छी तरीके से धोने के बाद इसे अच्छी तरीके से मैं पका लूँगी। इसका सारा पानी सुखाने के बाद इसमें कुटा हुआ छोटी इलायची डालेंगे, इसे भी अच्छी तरीके से मिला देंगे ताकि जो पानी अच्छी तरीके से सूख जाए। जब पानी अच्छी तरीके से सूख जाए तो हमारे चावल भी अच्छी तरीके से पक चुके हैं। तो इसमें मैं एक डेढ़ लीटर के करीब दूध डालूँगी कि उसे अब मैं दूध में पकाऊँगी। अच्छी तरीके से मिला देंगे। मिलाने के बाद आप देख सकते हैं दूध में kheer अच्छी तरीके से मिल चुकी है। इसे कंटिन्यू हिलाते हिलाते रहेंगे। देखिए kheer अच्छी तरीके से दूध में मिलने के बाद कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं। इसे मैं धीमी ही आंच में कंटिन्यू पकने के लिए छोड़ दूँगी और इसे बीच बीच में हिलाते भी रहेंगे। ये मैंने एक कटोरी लगभग तीन कप के करीब मैंने इसमें चीनी डालकर इसे भी अच्छी तरीके से मिला देंगे और इसे धीमी आंच पे पकाएँगे क्योंकि kheer का स्वाद है ना बहुत ही अच्छा और रबड़ी जैसा होगा। इसे धीमी आंच पे पकने दीजिए। कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई पे एक चौथाई चम्मच जीरा डालेंगे, एक तेज़पत्ता डालेंगे और जीरा को जब तक भूनेंगे जब तक ये ब्राउन ना हो जाए, क्योंकि हमें बिना लहसुन प्याज के सब्ज़ी बनानी है। तो मैंने ये हरी मिर्च, अदरक और थोड़ी सी जीरा को बिल्कुल बारीक कूट लिया था। इसे भी अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक इसमें सौंधी सौंधी सी खुशबू ना आ जाए। ये कंटिन्यू इसे हिलाते रहेंगे ताकि ये पैन से भी ना जले और इसमें अच्छी तरीके से ब्राउन भी हो जाए। दो से तीन टमाटर को अच्छी तरीके से मैंने चॉप कर लिया है, तो इसे भी हम अच्छी तरीके से पकाएंगे ताकि बिल्कुल इसका रफली एक चॉप सा बिल्कुल बारीक पक जाए और पेस्ट बन जाए। मसाले ऐड करेंगे तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर इसे अच्छी तरीके से भूनेंगे। इसे तब तक भूनेंगे जब तक मसाले तेल ना छोड़ दो और ये अच्छी जो हमारे टमाटर है ना वो अच्छी तरीके से ना पक जाए। गैस का आंच हम हाई ही रखेंगे ताकि अच्छी तरीके से पक जाए। अब बॉयल आलू को डालकर इसे हम अच्छी तरीके से मिलाएंगे। इसे तब तक मिलाएंगे जब तक मसालों के साथ आलू अच्छी तरीके से ना मिल जाए, क्योंकि मसाले ऑलरेडी पक चुके हैं और बॉयल आलू थे तो अच्छी तरीके से मिल चुके हैं। कस्तूरी मेथी डालेंगे और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालकर इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे और ऊपर से खूब सारा हरा धनिया डालकर इसे हम पकने के लिए धीमी आंच पर ही छोड़ देंगे। इसे टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, पर इसे हम कंटिन्यू हिलाते भी रहेंगे बीच बीच में। इधर हमारी जो हमने kheer भी धीमी आंच पर पकने के लिए छोड़ा था ना, वो भी अच्छी तरीके से पक रही है और धीमी ही आंच पे इसे पकाएंगे।
ऊपर से केसर डालेंगे। केसर से ना खीर का स्वाद डबल हो जाता है और जितने भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हो, जैसे काजू, बादाम, किशमिश, जो भी हो आपके पास, उसे डालकर अच्छी तरीके से इसे मिला देंगे ताकि खीर में ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाए। इसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे और धीमी ही आंच पे पकनेंगे। जितना धीमी आंच पे खीर पकेगी ना, उसका स्वाद डबल हो जाएगा और इसे खाने में भी बहुत Tasty लगेगी। इधर हम कचौड़ी के स्टफिंग की तैयारी कर लेते थे। आलू को मैंने इकट्ठे ही बॉयल कर लिया था, सब्ज़ी के लिए भी और कचौड़ी के लिए भी। और ये पेस्ट है अदरक, हरी मिर्च और जीरे का। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इसे आप स्किप भी कर सकते हैं, ज़्यादा तीखा नहीं खाना पसंद करते हैं तो। और थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डालेंगे, इससे भी इसका खूब अच्छा फ्लेवर आता है। खूब सारा हरा धनिया डालकर इसे अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। इसको बिल्कुल बारीक करेंगे। अगर आपके हाथ से इस तरीके से बिल्कुल बारीक नहीं होता तो देसी स्टाइल करते हैं तो एक गिलास लेंगे। गिलास को अच्छी तरीके से पीछे वाले भाग से ना पूरे आलू को अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे। इससे आलू कचौड़ी में बहुत अच्छी स्मूथली भर भी जाएगी और बिल्कुल बारीक हो जाएगी। देखिए कुछ इस तरीके से। तो आलू की कचौड़ी के लिए स्टफिंग बिल्कुल परफेक्ट और इसे अच्छी तरीके से मसाला मिलाकर ये रेडी है। इधर हम देखते हैं सब्ज़ी भी देखिए हमारी बिल्कुल पक चुकी है और खीर भी बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है। तो अब गैस का फ्लेम दोनों के लिए बंद कर देंगे, कचौड़ियाँ के लिए कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देंगे। अब हम जैसे हम पूड़ी बनाते हैं ना उस तरीके से थोड़ा सा आटा लेंगे। इससे इस कटोरी नुमा एक इस तरीके की स्टफिंग करने के लिए कचौड़ी का बना लेंगे। खूब सारा आलू भरेंगे। देखिए मैं कितना सारा आलू डाल रही हूँ, खूब कम नहीं ज़्यादा ही डालेंगे जिससे कचौड़ी हमारे खाने में अच्छी लगे और आलू का फ्लेवर भी आए। सारे डो जो स्टफिंग है उसको नीचे करते जाएंगे और एक्स्ट्रा आटा को इकट्ठा करते जाएंगे। जो हमारा एक्स्ट्रा आटा है ना उसे अब हथेली से पुश कर देंगे और अच्छी तरीके से लोहे को दबा दबा कर अच्छी तरीके से स्प्रेड कर देंगे ताकि आलू की स्टफिंग है ना पूरे कोनों में अच्छी तरीके से स्प्रेड हो जाए। बेलन से हल्के हल्के हाथ से इस कचौड़ियों को पूड़ी नुमा शेप देंगे। जिस तरह पूड़ी का आकार होता है ना उस तरीके से देखिए अच्छी तरीके से बेल चुका है। तेल को हमने ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया था तो देख तेल को हाई फ्लेम पे ही गर्म करें, तेल ज़्यादा गर्म होना चाहिए। जैसे जैसे हमारी कचौड़ियाँ फूलेगी ना देखिए बिल्कुल परफेक्ट फूली है और गुब्बारे की तरह कहीं से फटी भी नहीं है। और देखिए बिल्कुल करारी आलू की स्टफिंग वाली पूड़ी बनकर तैयार है। जब इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे। दूसरी भी मैं पूड़ी आपको सेक के दिखाती हूँ कि देखिए वो भी कितनी आसानी से इस तरीके से हम पुश करते जाएंगे और तेल ऊपर से डालते जाएंगे तो ये परफेक्ट पूड़ी का बनकर तैयार है। देखिए ये भी बिल्कुल परफेक्ट फूली है कुछ इस तरीके से। जब तक इसका ब्राउन गोल्डन ब्राउन ना हो जाए इसे तलेंगे और ये हमारी परफेक्ट पूड़ियाँ बनकर तैयार हैं।
इसी तरीके से सारी कचौड़ियों को मैं स्टेप बाय स्टेप बेल कर अच्छी तरीके से फूल ला लेंगे। और देखिए एक भी कचौड़ी हमारी ना बिना फूले नहीं रह रही और सारी कचौड़ियों को हम इस तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए सारी कचौड़ियाँ हमारी फूली फूली और बिल्कुल क्रिस्पीनेस। तो सब्ज़ी भी रेडी है, kheer भी रेडी है और कचौड़ियाँ भी रेडी है। तो सारी चीज़ें जो भोग के लिए तैयार की ना कितनी यम्मी और डिलीशियस लग रही है। एक एक करके हम इसे प्लेट में जब सर्व करेंगे ना तो देखते ही मन करेगा अभी खा ले, पर हमें तो इसे भोग लगाना है। तो इसे हम एक प्लेट प्रॉपर पूरी प्लेट सजाएंगे जैसे, और एक रायता की, रायता मैंने नॉर्मली तैयार किया है, बूंदी, नमक और जीरा डालकर। देखिए कितना यम्मी लग रहा है। ऊपर से गर्मा गर्म जब कचौड़ियाँ प्लेट में सर्व होंगी ना तो खाने में इसका टेस्ट डबल ही हो जाएगा। इस तरीके से आप भोग की तैयारी थाली को तैयार कीजिए। देखिए कितनी यम्मी और फूली फली कचौड़ियों के साथ तो इसका फ्लेवर डबल ही हो जाएगा। और एक चीज़, इसके बिना तो प्रसाद बिल्कुल अधूरा है, तुलसी का पत्ता। तुलसी के पत्ते के एक सभी पर भोजन पर मैंने तुलसी का पत्ता डाली। ये हमारी परफेक्ट सात्विक भोजन वाली थाली तैयार है। इस मेरी तो भोग वाली थाली तैयार है। तो चलिए इसे मंदिर में जाकर भोग लगाते हैं और हृदय से उनको नमन करते हैं। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई।